तो ये समझ में आया कि नालायक लोग ये हैं, वो साधारण लोग नालायक नहीं है, वो तो लायक लोग हैं। जो दूर दूर से फ़ोन सुनकर खाली पर्चे पर जिनको मैसेज भेजे वो आ गए और जिनको फ़ोन करके समझाने की कोशिश की और बताने की और जिनसे हम तर्क करना चाहते थे, वितर्क करना चाहते थे कि आओ संघ के कॉन्सेप्ट में और संघ, संगठन के कॉन्सेप्ट में आपस में
Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
समण संघ में सारे सारे पूरे भारत और भारत से बाहर के लोग सारे संग संग साथ साथ संगी संगी या संगी संगी, गए है या गए है, बात एक ही है। तो यहाँ जब कोई कार्यक्रम लगता है, यानी कि संगति लगती है, बेसिकली हमारे जो कार्यक्रम हैं वो भाषण देने के नहीं है, हमारे जो कार्यक्रम हैं वो संगति के हैं। संगति मतलब संग संग रह के गति देते हैं हम अपने आप को, संगति बोलते हैं। तो सारे लोग मिलते हैं, सारे लोग जुलते हैं और बड़े प्यार से मिलते जुलते हैं, दूर दूर से आते हैं और बड़े सारे के सारे चेहरे पर रौनक, खूब फ़ोटो खिंचवाते हैं, खूब एक दूसरे से हेलो हाय होती है, परिवार मिलते आपस में, जैसे कई सौ साल के बाद बिछड़े हुए फिर मिल रहे हैं। और ऐसा ही होता है क्योंकि कोई लखनऊ से आता है, कोई बिलासपुर से आता है, कोई मध्य प्रदेश से आता है, कोई उत्तर प्रदेश से आता है, कोई हरियाणा से आता है, कोई दिल्ली से आता है, कोई पंजाब से आता है। बारह स्टेट, चौदह स्टेट, अठारह स्टेट तक का तो है, और कोई विदेश से आता है। तो कोई खून का रिश्ता जानता नहीं है, मगर है खून का रिश्ता, क्योंकि कहीं ना कहीं सभी के पिताजी, सबकी माता एक रहे होंगे, उनसे ही ये शाखाएँ चली हैं। तो वहाँ ये फील आता है, ये महसूस होता है कि भाई भाई से मिल रहा है, बहन बहन से मिल रही है और परिवार परिवार से मिल रहा है। सब एक दूसरे के साथ में सेवा भाव से लगे रहते हैं। किसी को खाना कम पड़ा तो खाना देते हैं, किसी की इडली कम पड़ी तो इडली देते हैं, किसी की प्लेट कम पड़ी तो प्लेट बताते हैं। लाइन में डिसिप्लिन में महिला आ गई तो पहले ले लें, बच्चा आ गया तो पहले ले लें, बड़े तसल्ली के साथ में एक बहुत अच्छा वातावरण रहता है और कोई किसी पे बोझ नहीं, कोई किसी पे बोझा नहीं, सबका खर्चा अपना और सब बड़े मस्त, यानी जब से चलते हैं और जब तक घर पहुँचते हैं समय का पता नहीं चलता कि समय कब निकल जाता है। एक चेंज, एक हँसी खुशी परिवार, बड़ा परिवार, बड़ा परिवार, तो बड़ी खुशी, बड़ी खुशी।
तो कोशिश ये करते हैं कि जहाँ जा रहे हैं, वहाँ जितने भी हमारे पुराने बहन भाई हैं, जिनको हम नाम से, गाँव से नहीं जानते हैं, मगर खून का रिश्ता है, देश का रिश्ता है, समण का रिश्ता है, संघ का रिश्ता है, उनको बुला लें, उनसे मिलें तो उनको फ़ोन करते हैं। संभव तो सारे के सारे करते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी एक की ड्यूटी है, कोई एक ही करेगा। जिसको पता होता है वो करता है। तो मेरे भी फ़ोन की बुक में कुछ नागपुर के नंबर थे, कुछ पुराने लोग थे जान पहचान के। एक हमारे 20 साल पुराने मित्र, साथ हमने काम किया, दीक्षा भूमि में वो आए। जब हमने यहाँ 2006 में काम किया तो 2006 में दिल्ली में आए, नॉर्थ में। तब वो सज्जन बड़े बहुत बढ़िया थे। फ़ोन करते थे तो फ़ोन तुरंत उठ जाता था। दुख सुख की बात होती थी, हम उनके काम आए, वो हमारे काम आए। साल में दो बार यहाँ आते थे, किताबों का बोरा लेके जाते थे, क्योंकि यहाँ दिल्ली में बुक फेयर लगता है दो बार। तो किताबों का बोरा तो किताबों का पढ़ने का शौक उन्हें रहा। किताब उन्होंने ज़्यादा पढ़ ली। तो फ़ोन पे बात होनी बंद हो गई। अब फ़ोन पे बीच में एक पी आ गया। बिज़ी आदमी होता है, पी आता है, सबको रखना चाहिए, पर बात तो होनी चाहिए। पीए भी अपने आदमी को ये कह के, जो आदमी होता है अपने पीए को ये कह के जाता है कि भाई ये मेरे दोस्त हैं, ये मेरे पुराने नंबर हैं, ये मेरे नए नए नंबर हैं, या पीए बता देता है कि जी फलाने का नंबर है। तो बात में रुकावट आ गई, बात होनी बंद हो गई। भाई से भाई की बात बंद हो गई क्योंकि भाई ने किताबें ज़्यादा पढ़ ली और ज़्यादा किताब पढ़ने का नतीजा ये हुआ कि दूरी बढ़ गई। यो ज्ञान में कोई किसी से कम नहीं होता, सहज ज्ञान में कबीर किसी से कम नहीं है और बुद्ध कोई यूनिवर्सिटी में गए नहीं और बाबा साहब सारी यूनिवर्सिटियों में गए, मगर किसी का ज्ञान कम नहीं है। कबीर का भी ज्ञान कम नहीं है, बुद्ध के समय अक्षर नहीं थे उनका भी कम नहीं है, बल्कि बुद्ध का तो दुनिया में नंबर वन है। ना उनके हाथ में कलम, ना किताब, ना अक्षर है, कोई अक्षर ही नहीं बना उस समय तक। और बाबा साहब ने सारी यूनिवर्सिटियाँ छान मारी, पचास हज़ार किताबें थी, मगर ज्ञान में सारे के सारे बराबर। तो किताब पढ़ने से और सहज ज्ञान में और जो जागृत होना है, जो एजुकेट होना है, उसमें कोई अंतर नहीं आता। पर भाई को तो हमने कई बार बात करने की कोशिश करी। जब ये हम सब लोगों को बात कर रहे थे 2012 से हम बहुत तेज़ी से काम कर रहे हैं, तो हम हर उस व्यक्ति के पास जाते हैं। भारत में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा, कोई तमिल, कोई उड़िया भाषा हमें नहीं आती, अलग बात है, टूटी फूटी अंग्रेज़ी में हम बात करने की कोशिश करते हैं। हमने सबको कांटेक्ट किया है कि भाई हमको मिलना है। 2012 से कर रहे हैं इसको हम, और 2013 से तेज़ी आ गई थी और लगातार लगातार छोटी छोटी मीटिंग भी कर रहे हैं। पर उस समय बात समझ में नहीं आती थी क्योंकि कंफर्टेबल जोन में थे। लोगों को लगता है कि राजनीति मास्टर चाबी है, राजनीति में जाएँगे ठीक हो जाएगा, और कोई ऐसी गर्दन कटने वाली बात या सर पे पानी आने वाली बात या नौकरी जाने वाली बात या प्राइवेटाइजेशन होने की बात या सारे सारी कंपनियाँ बिकने की बात उस समय थी नहीं।
और लोगों को लगता है कि वो राजनीति क्षेत्र में बहुत कुछ कर सकते हैं, इसलिए वो सुनते थे, कोई इंटरेस्ट नहीं लेता था। हमें भी कोई जल्दी नहीं थी क्योंकि हम भी जानते थे कंफर्टेबल जोन में है, सुनेंगे नहीं, पर कंसेप्ट तो यही है। तो वो जो भाई नागपुर में है, हमारा फ़र्ज़ था हम जा रहे हैं, हमने कांटेक्ट करने की कोशिश की, किससे कहलवाया भी, सारी बातें हुई, हमने कहा मिलना चाहते हैं। तो उस व्यक्ति ने ये नहीं समझा कि जो मिलने आ रहा है वो उसका पुराना मित्र आ रहा है। कंसेप्ट तो हमारी बात पहले 45 मिनट हो गई तीन साल पहले, और वो कंसेप्ट से एग्री हो गया था। उसने कहा कंसेप्ट तो यही है, पर वो अब राजनीतिक पार्टी उसने बना ली, अपने आप को साहब बना लिया और साहब जैसी हरकत हो गई, तो वो व्यक्ति परिवार से चला गया। तो उसने मिलने के लिए कहा कि मिलने के लिए बहुत सारे लोग आ जाओ। अब बहुत सारे लोगों का तो संघ में कहीं प्रावधान है नहीं, मैं तो व्यक्तिगत रूप से जाने वाली बात थी। तो व्यक्तिगत रूप से वो व्यक्ति मिला नहीं और बहुत सारे लोगों का जाने का संघ में बात बनी। पर ताज्जुब इस बात का है कि उस व्यक्ति का कोई आदमी भी नहीं आया और उस व्यक्ति का फोन भी नहीं आया। तीन दिन चार दिन तक लगातार हम बात करते रहे, उसके पीए सीए जितने भी थे उनसे, और पीए मेरे को कंसेप्ट समझाता रहा। मैंने उसको सिर्फ एक लाइन में कंसेप्ट समझाया कि तुम आदमी इकट्ठे करते हो, तो कह रहा है बिना आदमी के इकट्ठे तो बात बनेगी नहीं, तो फिर आदमी पहले इकट्ठे कर लो, ये तो कंसेप्ट है। तुम सारे अलग अलग आदमी इकट्ठे करते हो तो एक साथ आदमी इकट्ठे कर लो, पहले आदमी इकट्ठे कर लो, ये काम कर लो, जैसे बुद्ध ने किया। बुद्ध ने सिर्फ आदमी ही तो इकट्ठे किए थे, और क्या किया था? लोगों को संघं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, तो संघ बना दिया। तो वो व्यक्ति ना आया, ना उसका फोन आया, भाई चला गया दूर, हट गया परिवार से। एक और व्यक्ति को फोन किया, सफेद शर्ट पहन के रहता है, चुनाव लड़ता है एमपी का। हमने कहा सर, फोन लगाया, सर ऐसे ऐसे कुछ लोग आ रहे हैं तो हम मिलना चाहते हैं। वो स्टाइल उसकी ऐसे जैसे एमपी का चुनाव हार गया है, तीन ना तेरह में, कहीं कहीं नाम नहीं पता नहीं, कुछ समय बाद मरमरा जाएगा, पता नहीं चलेगा। पर ऐसा एटीट्यूड, ऐसी बात नागपुर में होते हुए नागपुर में मिलने में दिक्कत आ रही है। कोई आदमी नहीं भेजा और फोन आया नहीं, बल्कि उसने अपनी दो चार वीडियो भेज दी मुझे कि इनको देखो कि मैं कितना बड़ा आदमी हूं। वो वीडियो भेज के मेरे पे ये दबाव डाला है कि देखो मैं कितना बड़ा आदमी हूं। तो ये तो खबर थी उसको कि ढाई सौ तीन सौ लोग आ रहे हैं नागपुर में, और ढाई सौ तीन सौ लोग बाहर से जब आते हैं तो वो ढाई सौ तीन सौ नहीं होते, ढाई सौ तीन सौ लोगों के पीछे बीस बीस गुना तीस तीस गुना लोग होते हैं। एक परिवार दसियों परिवार से जुड़ा होता है। जब कोई आदमी अपने मन को समझाता है और जब उसको संघ समझ में आता है और तब वो संघ के कार्यक्रम में जाता है तो अकेला नहीं होता, उसके पीछे उसके सारे रिश्तेदार होते हैं, सारे दोस्त होते हैं, और वो तब जाता है। कोई क्यों जाएगा नागपुर? इसलिए कितने बड़े कितने सारे लोग तैयार तैयार हो गए, ये बात उनको समझ में आती।
एक और व्यक्ति मेरे मित्र हैं, अच्छा काम करते हैं, मैं भी उनके साथ अच्छा काम करता हूँ। उन्होंने वहां बुलाया, वो लेके आए, लेने आए, हम तीन चार लोग वहां गए, बहुत बड़े आदमी हैं। वहां उन्होंने स्वागत सत्कार जो पुराने तरीके से होता है, वो पहनाना, क्या बोलते हैं, शॉल पहनाना, कुछ किताबें वगैरह दी उन्होंने, सब कुछ दिया। और उसके बाद वहां हुआ तो उन्होंने कहा कि आपने हमें याद नहीं किया कि हमें यहाँ आना है। उनके एक साथी ने कहा, तो मैंने कहा भाई पूछा था हमने किस किस को इन्वाइट करना है, हमको नंबर भेज दो, हम इन्वाइट कर देंगे, बाकी हमने पहले इनको बता दिया था। तो उनके एक साथी ने कहा आपने हमारा नाम नहीं डाला इसमें। मतलब वो इनवाइट करने का मतलब कहते हैं कि पर्चे पे नाम नहीं डाला। तो मैंने उनसे कहा संघ में तो सबका नाम होता है, आप संगी हो, मैं भी संगी हूँ, सारे संगी हैं, यहाँ तो किसी का नाम पड़ा हो तो बताओ, हम तो दो चार फोन नंबर डाल देते हैं, वो भी इसलिए कि कोई कांटेक्ट करना चाहे तो कांटेक्ट नंबर तो देना पड़ेगा, और किसी का भी उठा के डाल देते हैं। ऐसा भी नहीं है कि फिक्स फोन नंबर है, जिसका आ गया उसी का डाल देते हैं, क्योंकि सारे समझदार हैं, सारे संगी हैं, जिसके पल्ले पड़ेगा वही अपना आगे बढ़ के उससे बातचीत कर लेगा। एक मैसेज पहुंचना चाहिए, कॉन्टेक्ट लाइन मिलनी चाहिए, वो नंबर बदलते रहते हैं। वो समझ के बात को उन्होंने कहा मैं हम सारे लोग आएंगे। वो लोग आए भी, सारे सारे अच्छे लोग हैं। और उन लोगों ने ये भी कहा कि आज के बाद में जो हमारा काम हम कर रहे हैं, वो जो समर्थन कर रहे हैं, अब वो एक ही है, और वो अच्छे लोग हैं और वो ऐसा करके गए। एक और हैं व्यक्ति, वहीं से नागपुर में उन्होंने हेडक्वार्टर बना रखा है। हेडक्वार्टर बनाया, लाखों रुपया खर्च किया, बहुत लंबा चौड़ा प्लान बना रखा है। छह जिलों में काम करते हैं, नागपुर और मध्य प्रदेश के बीच में। चार पांच साल पहले उनका एक मैसेज आया था, तो उन्होंने कहा कि एक हमारा कोर्स होता है, उसको इंडक्शन कोर्स बोलते हैं, एक उस दिन का कोर्स कीजिए, एक दिन का। वो किया, तो कोर्स किया, वो कोर्स सेम ऐसे था जैसे bamcef के जो पुराने 78 के बाद में जो पैटर्न बना है, जो साहब Kanshiram ने बनाया था, सेम तो वही, और कुछ नहीं, बस अंग्रेजी में प्लान व्लान बना हुआ है। पढ़ाने वाले भी वही, बल्कि नए नए थे पढ़ाने वाले, इतना एक्सपीरियंस नहीं था। मैं गया वहां, पूरा दिन मैंने इंडक्शन कोर्स में लगाया, इंडक्शन कोर्स सीखा। मैंने उनसे कहा, उन्होंने फीडबैक लिया कि कैसा आपको कोर्स लगा। मैंने फीडबैक किया कि भाई मेरी बहुत सारी क्वेरीज हैं, मैं कुछ पूछना चाहता हूं, आप बताओ कौन सक्षम आदमी है, या तो मेरी बात करा दो या मुझे नंबर दे दो। भाई क्या संगठन का स्ट्रक्चर बनाना है, क्या नहीं है। सात आठ लोगों को मैं रिक्वेस्ट कर चुका हूं कि तुम मेरे को बताओ कि कौन व्यक्ति है कौन नहीं है। ना तो वो व्यक्ति सामने आता है और ना ही वो ये बताते हैं कि सवाल का जवाब कौन देगा। और सवाल का जवाब देते तो मैंने उन लोगों को, चूंकि वो नागपुर के हैं, मध्य प्रदेश के, तो मैंने जितने वो कॉन्टेक्ट थे सात आठ लोगों को कॉन्टेक्ट किया कि भाई नागपुर में जो लोग इस तरह का काम कर रहे हैं इतने सालों से, वो लोग आए, देखें, बातचीत करें। हम सामाजिक आदमी, आप भी सामाजिक काम चलाते हो, मैंने आपका काम देखा हुआ है, आप भी देखो संघ का काम कैसा है, आके देखो।
किसी का पलट के फ़ोन नहीं आया और किसी ने बात नहीं। और भी कई सारे मैंने फ़ोन किए। कुछ लोग अच्छे जो vipassana के मेरे साथी थे, वो बाहर गए हुए थे। उन्होंने कहा, फ़ोन उनका उठा नहीं, फ़ोन उठा, उन्होंने कहा, हम पहुँच रहे हैं ट्रेन से। वो आए। कुछ साथी ऐसे जो फेसबुक पे वीडियोस को लगाते हैं और आगे बढ़ाते हैं, जिन्होंने हमको उसमें एक बीच का जो बंदा होता है, मॉडरेटर जिसको बोलते हैं, जो उसका मालिक बन जाता है, आधा मालिक बन जाता है फेसबुक का, उन्होंने हमें मालिक बना रखा है ताकि हम समण संघ की वीडियोज उसके फेसबुक पे भेज सकें। वो लोग आए तो ये पता चला कि जो साधारण लोग हैं नागपुर में, जो सीधे साधे लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, वो सारे आए, मिलने के लिए आए, अपने भाइयों से मिलने के लिए आए। पर जो नेता बन गए, जिनको नेता बनने का गुरूर हो गया, अभिमान हो गया, जिनका हाई एटीट्यूड हो गया, और जो कुछ नहीं है, कहीं कुछ नहीं है, ना राजनीति में कुछ है, ना सामाजिक कुछ है, और कहीं कोई उनका स्टेटस नहीं है, बस वो स्टेटस का एक लवादा ओढ़ के बैठे हुए हैं, वो नहीं आए, उनका फोन भी नहीं आया और सवाल जवाब भी नहीं हुए, कोई बात ऐसी नहीं हुई। तो ये समझ में आया कि नालायक लोग ये हैं, वो साधारण लोग नालायक नहीं है, वो तो लायक लोग हैं। जो दूर दूर से फोन सुनकर खाली पर्चे पर जिनको मैसेज भेजे वो आ गए, और जिनको फोन करके समझाने की कोशिश की और बताने की, और जिनसे हम तर्क करना चाहते थे, वितर्क करना चाहते थे कि आओ संघ के कॉन्सेप्ट में और संघ, संगठन के कॉन्सेप्ट में आपस में बात कर लेते हैं। आप संगठन चलाते हो, इधर ये संघ वाले लोग तैयार हो गए हैं, तो समझना चाहते हैं कि संगठन की लिमिट क्या है, संगठन कैसे काम करता है, क्या नहीं आया। हो सकता है कि संगठन ठीक काम करते हो और आप हमें समझा दें तो हमारी बुद्धि ठीक हो जाए, और हो सकता है कि संघ का कंसेप्ट ठीक हो और आपको समझ में आ जाए। तो हैं तो हम समणी, हैं तो हम भाई, तो हमको चलना तो एक ही तरह से पड़ेगा। उनतीस लाख संगठन बना के तो नहीं चल पा रहे हम, चार लाख एक्टिवेट संगठन बना के तो नहीं चल पा रहे हम, हजारों प्रकार के धार्मिक संगठन, हजारों प्रकार के राजनीतिक संगठन, हजारों प्रकार की हजारों प्रकार की राजनीतिक पार्टियां, लाखों प्रकार के सामाजिक संगठन, लाखों प्रकार के, हजारों प्रकार के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट, लड़कों के दलबल, पैंथर पार्टी, सेना, आर्मी, सिपाही, जो भी कुछ चलता है आजकल। तो इनसे तो बात नहीं बन रही। अगर इनसे बात बनी होती तो अधिकार नहीं जाते, अधिकार मिल जाते, और अधिकार मिल नहीं रहे हैं इसका मतलब फेलियर है, कहीं ना कहीं फेलियर है। अपने संगठनों को चेक कर लो, अपने संगठनों को देख लो, अपने संगठनों को झांक लो, उनकी समीक्षा कर लो। तो बैठो, आओ, बात तो करो, क्योंकि अपने संगठन की खुद ही समीक्षा करोगे तो क्या करोगे? कोई आदमी अपने संगठन को, अपने घर को, अपने परिवार को क्यों समीक्षा करके खराब कहेगा? उसे तो लगता है कि मैं ही ठीक हूँ और जो मैं कर रहा हूं उससे बेस्ट नहीं कुछ भी। पर जब तक और लोगों के साथ नहीं बैठोगे, आओगे नहीं, जाओगे नहीं, बातचीत नहीं करोगे, सुनोगे नहीं, तर्क वितर्क नहीं करोगे, क्या बुद्ध को मानोगे और क्या डॉक्टर Ambedkar को मानोगे? डॉक्टर Ambedkar ने दो साल तक लगातार जब संविधान रच रहे थे, बना रहे थे, क्रिएट कर रहे थे, तो दो साल लगातार लोगों से तर्क वितर्क किया और हर एक व्यक्ति के तर्क को, वितर्क को संतुष्ट किया। उसके बाद तो कानून बनता है, क्योंकि जब तक लोग तर्क वितर्क में संतुष्ट नहीं होंगे आपको फेवर नहीं करेंगे, और जब तक फेवर नहीं करेंगे, आपकी सहमति नहीं देंगे तो बहुमत नहीं मिलेगा, और जब तक बहुमत नहीं मिलेगा तब तक वो जो ड्राफ्ट है लॉ में कन्वर्ट नहीं होगा, कानून में नहीं बनेगा, क्योंकि ड्राफ्ट रखा है उसे बहस होगा। तो जो बाबा साहब Ambedkar जिनका आप बर्थडे मनाने वाले हैं, जब वो तर्क वितर्क से नहीं घबराए और उनसे तर्क वितर्क कर रहे हैं जो उनके विचारों के दुश्मन हैं और जो उनके दुश्मन हैं, जो उनके हाथ का पानी पीने को, छूने को तैयार नहीं है, और जो फाइल फेंक के मारते हैं, जिनके साथ आगे से अगर वो निकल जाते हैं तो उनकी सांसें बंद हो जाती हैं, सांस भी नहीं लेते क्योंकि डॉक्टर Ambedkar गए हैं, सांस छोड़ के गए होंगे। उनसे तर्क वितर्क हो रहा है और उनसे तर्क वितर्क में उनको सेटिस्फाई कर रहे हैं और पूरे देश के लिए लाभ दे रहे हैं। तर्क वितर्क से जो निकल के आया संविधान। जो बुद्ध हैं वो सभा लगा लगा के, संगति लगा लगा के तर्क वितर्क कर रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं, लोगों के सवाल के जवाब दे रहे हैं। जो जितने संत हैं वो लोगों के सवालों के जवाब दे रहे हैं। अरे भाई, तुम कौन से देश के नेता आ गए, तुम कौन से बड़े आदमी आ गए पढ़ लिख के, तुमने क्या पढ़ लिया, कौन से Ambedkar को पढ़ के आ जाते हो, कौन से बुद्ध को पढ़ के आ जाते हो, कौन से संतों को पढ़ के आ जाते हो कि पब्लिक से, आम आदमी से डर जाते हो, उससे मिलने से डर जाते हो, घबरा जाते हो। ये कौन सी चोरी करते हो, ये कौन सी चीजें खराब करके रखी हुई हैं, ये कौन सा मन में पाला हुआ है, कौन सा लालच है, कौन सी ईर्ष्या है, कौन सा अहंकार है जो तुमको इस बात में रोकता है कि पब्लिक से सवालों का जवाब नहीं देना। मैंने तो अभी तक भी कहीं मॉडर्न हिस्ट्री में ऐसा कोई व्यक्ति देखा नहीं जो खुला मंच लगा के ये कहता हो कि बताओ तुम्हारे कितने सवाल हैं और पूछो क्या बात है। लोग कहते हैं फलाना फलाना आदमी आज तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता, आज तक उसने कभी प्रेस का सामना नहीं किया। अरे फलाने फलाने आदमी को छोड़ो, तुम अपने को देखो, जो समण लोग हैं, जो आपके नेता हैं, जो जिनके नेता बने घूम रहे हो, तुमने कितने सवालों के जवाब दिए, क्यों डरते हो तर्क वितर्क से? और बिना तर्क वितर्क के, बिना मंथन के कोई सच्ची अच्छी चीज निकाल लोगे, ये पॉसिबल है क्या? प्राकृतिक सिद्धांत है, जब तक मथोगे नहीं मक्खन बाहर नहीं निकलता। यही सिद्धांत समण संघ में चलता है। समण संघ के जो यहाँ नए लोग हैं, जो नए बैठे हुए हैं, वो जान लें कि समण संघ के जो सिद्धांत हैं वो दुनिया के सबसे बेस्ट सिद्धांत हैं और वो इंडियन सिद्धांत हैं, भारतीय सिद्धांत हैं। किसी बाहर के आदमी की कॉपी पेस्ट नहीं है। किसी अंग्रेजी फ्रेंच वाले का, किसी अरबी वाले का, किसी रूसी भाषा वाले की कोई कॉपी नहीं है हमारे यहाँ। उन्होंने कॉपी किया है हमारे संघ को, वो लेके गए हमारे यहाँ से नियम, हमने नहीं किए किसी के भी कॉपी। हमारे तो ओरिजिनल है, हमारे तो हमारे महापुरुषों ने खोजे हैं और बनाए हैं और बड़े साधारण साधारण से नियम है।
इकट्ठा होना है, अगर इकट्ठे रहोगे तो मजबूत रहोगे। बड़े सारे उदाहरण बताए जाते हैं, झाड़ू का उदाहरण है, लकड़ी के गट्ठर का है, मधुमक्खी का है, जंगल में शेरों का है, जंगल में कुत्तों का है, जंगल में हिरण हिरण का है, झुंडों का उदाहरण है। पानी इकट्ठा होता है तो समुद्र बन जाता है, सुनामी आती है तो उड़ा जाती है किसी को भी, हवा जब इकट्ठी होती है तो बवंडर बन जाती है, और जब सूरज का ताप ज्यादा इकट्ठा होता है तो जला देता है। यानी जो भी चीज इकट्ठी होती है वो ताकतवर बन जाती है, इकट्ठी चीज ताकतवर रहती है। तो लोगों के समूह में जब इकट्ठे हो जाते हैं, संघ बन जाते हैं, तो वो ताकतवर हो जाते हैं, तो उसको बोलते हैं संघे शक्ति। ये इसका नेचुरल प्रिंसिपल है। और इसके लिए करना क्या है, सिर्फ इकट्ठा होना है। तो इकट्ठे जब होंगे जब नेचुरल प्रिंसिपल अपनाएंगे। हिरन जब जंगल में इकट्ठा होता है तो कौन उसका प्रधान होता है? हिरन जब झुंड में इकट्ठे होते हैं तो उनका कोई प्रधान नहीं होता, उनका एक सहज ज्ञान होता है जो उनको जान बचाने के लिए, इकट्ठा होने के लिए बोलता है। इसलिए बाबा साहब Ambedkar ने कभी नहीं कहा कि जब आपको ऑर्गेनाइज होना हो, संघ में जाना हो, तो आपको एक लीडर की आवश्यकता है। कहीं नहीं लिखा बाबा साहब ने कि अगर आपके पास लीडर नहीं है तो आप इकट्ठा नहीं हो सकते या लीडर की जरूरत है इकट्ठा होने के लिए। कभी नहीं उन्होंने कहा। इकट्ठा होने के लिए लोगों की जरूरत है, लीडर की नहीं। बुद्ध ने भी कोई लीडर पैदा नहीं किया, वो खुद भी लीड, ऐसे कोई लीडर नहीं थे इकट्ठा करने के लिए। तो ये नेचुरल प्रिंसिपल है कि हमको इकट्ठा होना, लीडर की आवश्यकता नहीं। अगर समानता ना हो, असमानता हो तो इकट्ठे नहीं हो सकते। अगर उसमें वर्ण भेद हो जाए, ऊपर नीचे हो जाए, छोटा बड़ा हो जाए, तो फिर तो छोटा बड़ा करते रहेंगे, फिर इकट्ठा क्या होंगे? फिर तो छोटे छोटे अलग इकट्ठे होंगे, बड़े बड़े अलग अलग इकट्ठे होंगे, पर एक साथ नहीं होंगे। इसलिए समण संघ का पुराना नियम है कि यहाँ सब एक दूसरे को एक ही संबोधन करते हैं। तो यहाँ नियम पास हुआ मॉडर्न टाइम में कि नर को सर कहेंगे और नारी को बहन जी कहेंगे, सब बोलते हैं। तो यहाँ गरीब और अमीर का भेद ना आ जाए, इसलिए कहते हैं कि सब पराठे लेके आओ, रोटी लेके आओ, छह रोटी अपने साथ लेके आओ। आप खाते होगे मुर्ग मुसल्लम, खाओ, अच्छी बात है, बाबा साहब ने दिया है, कोई मना नहीं, मगर किसी आदमी के पास पैसे नहीं हो, उससे वो सादा रोटी खाता हो तो संघ में तो नहीं चल सकता। आप अपना मुर्गा खोल के बैठोगे वहां, आप अपने खीर खोल के बैठोगे और किसी के पास में सूखी रोटी है तो वो तो दब जाएगा ना मानसिक रूप से। तो संघ कहाँ बना? फिर तो संगठन बन गया। ये भेदभाव और ऊंच नीच तो संगठनों में होती है। इसलिए संघ का नियम बना कि खाना सब लेके आएंगे अपने साथ और खाना लाकर एक साथ रखेंगे। यानी आपने रोटी लानी है सादा, अचार के साथ लानी है, और फिर भी भेद रह जाता है कि किसी की रोटी देसी घी की, किसी की रोटी डालडा की, किसी की तेल की, किसी की पतली, किसी की मोटी, किसी की काली, किसी की जली हुई।
तो भी भेद रह जाता है। तो उस भेद को खत्म करने के लिए संघ में नियम बना कि सारी रोटी एक साथ रखी जाएँगी और उठाते रहो, ऊपर से लेते रहो, खाते रहो। अगर अपने साथी की, अपने संगी की, अपने साथ वाले की रोटी खाने में आपका मुँह टेढ़ा होता है, आपकी सिकन आती है माथे पे, आपको ऐतराज होता है, तो आप संघी बनने के लायक नहीं हो। जाओ किसी संगठन में, वहाँ होता है ये सारा काम, यहाँ नहीं होता। ये बड़ा सिंपल सा नियम है। तो इकट्ठा होने के लिए कोई रसीद नहीं काटता, कोई पैसा नहीं लेता, कोई चंदा नहीं लेता, कभी नहीं लेगा पब्लिक से। इस बात को ध्यान रखें कि बार बार ये बताया जाता है कि समण संघ पब्लिक से पैसे नहीं लेता और ना ही कभी लेगा, पब्लिक से चंदा नहीं लेगा, ना ही कभी लिया है पहले, ना ही कभी जिंदगी में कोई रसीद काटेगा पब्लिक की। पर इसका जो कार्यक्रम होता है वो कार्यक्रम बड़े भव्य होते हैं और बड़े शानदार होते हैं, बड़े मिलनसार होते हैं। वो जो कार्यक्रम होते हैं वो लोग खुद पैसा देते हैं, खुद अपना खाना लाते हैं, खुद अपने किराए से आते हैं। किसी की कार से भी अगर आएँगे तो कार का पैसा जितना उसका हिस्से में आता है, जैसे पाँच आदमी कार में बैठे हैं तो 20-20 परसेंट जो टोल का, जो कार का पेट्रोल डीजल का बैठता है वो देते हैं। तो किसी भी हालत में कोई व्यक्ति यहाँ किसी के ऊपर नहीं रहता, किसी के दबाव में नहीं रहता, ना तो दबा हुआ रहेगा ना ऊपर, सब समानता में रहते हैं, अपना खर्च करते हैं, अपना खाते हैं। तो इसलिए यहाँ जो नियम है वो वास्तव में समानता के नियम की यहाँ प्रैक्टिस होती है, कहा नहीं जाता, समानता के नियम की प्रैक्टिस होती है यहाँ। तो ये जो समण संघ है, इसका नाम ही समण संघ है, यानी समणों का संघ है। तो कई बार आदमी आपसे पूछ सकता है क्या इसमें वमन आ सकते हैं? अरे भाई नहीं आ सकते, इसमें सिर्फ समण आ सकते हैं, क्योंकि ये समण संघ है, इसके शब्द में इसकी लिमिटेशन है, उससे परे नहीं जा सकते हम। समण संघ में अगर वमन आएगा तो वमन समण संघ हो जाएगा, वमन समण संघ तो है नहीं, खाली समण संघ है, वमनों का अलग बना हुआ है, उन्होंने बाद में कॉपी करके बनाया है, उसके बाद छोड़ दीजिए। तो यहाँ सारे सारे समला या समली ही रहेंगे और वही रहेंगे। तो मेंबरशिप के लिए कोई कभी भी फार्म नहीं भरा जाएगा, ना ही कोई फार्म यहाँ भरा जाता है। तो मेंबरशिप बड़ी सिंपल है, समण संघ में पैदा हुआ है, समण संघ में पैदा हुआ है, समण है, आज के समय S C S T O B C बोल सकते हैं। तो अपने आप मेंबर हो गया, और मेंबर के लिए कहीं कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, कोई दफ्तर नहीं है, बस बोलना बोलना है कि मैं समण हूँ। दो लोग अगर ये तस्दीक कर देते हैं, इस बात के लिए कह देते हैं कि हाँ ये समण है, कोई झूठ बोल सकता है तो पड़ोसी या जो लेके आया अगर वो कह देता है और वो पहले से संघ में शामिल है तो वो समण माना जाता है, वो बैठ सकता है, सभा में आ सकता है, तो कोई दिक्कत इसमें आती नहीं। तो लोग कहते हैं कि इसके काम कैसे करता है? अरे भाई प्राकृतिक चीजें अपने आप काम करती हैं, इनके प्राकृतिक नियम होते हैं और वो नियम ठीक ऐसे चलते हैं जैसे पहाड़ों से जब नदी चलती है तो नदी के पानी को कहाँ पहुँचना होता है? समुद्र तक।
तो वो वो रास्ता चुनती है और रास्ते में बीच में कहीं अगर कोई परेशानी आ जाए, कोई चट्टान आ जाए, कोई ऊँचा आ जाए, तो वो रास्ता बदल लेती है और नदी रास्ता बदल के फिर चलती है। उसको पता है कि बहना कहाँ है और पहुँचना कहाँ है और वो समुद्र तक पहुँच जाती है। नदियों को कौन बताता है कि तुमको रास्ता कैसे बदलना है? वो प्राकृतिक नियम है, वो खुद रास्ता बदल देती हैं। दुनिया की सारी नदियाँ अपने आप रास्ता तय करती हैं, अपने आप बनाती हैं। कौन उनके पास ड्राफ्टिंग कमेटी लेके आता है? जो रास्ते बनाए जाते हैं उनको नहर बोलते हैं। तो नहर तो यहाँ है नहीं, ये तो नदी है क्योंकि प्राकृतिक है। जो नहर होती है उसको संगठन बोलते हैं। उसमें ये देखा जाता है कि पानी कितना ऊँचा है, कितना रोकना है, कितना छोड़ना है, कितना बंद करना है। वो कंट्रोल्ड है, उसको कंट्रोल किया जाता है आदमी के द्वारा और आदमी उसका फायदा उठा सकता है। जैसे संगठन में ऊंच नीच होती है, भेदभाव होते हैं, किसी को प्रधान बना दिया, किसी को जनरल सेक्रेटरी बना दिया, मगर यहाँ नहीं है। यहाँ तो प्राकृतिक नदी के रूप में सब बराबर चलता है और साथ चलता है। तो पहले कौन पहुंचेगा? जो सबसे आगे ज्यादा काम करेगा पहले वो पहुंचेगा। तो कहाँ पहुंचेगा? अपने उद्देश्य तक पहुंचेगा। तो उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है सुख प्राप्त करना। सुख कैसे मिलेगा? सुख मिलेगा भारत में जितनी भी चीजें हैं उन सबके अधिकार में, उन सबका बराबर अधिकार उपभोग का मिलना चाहिए। पानी के उपभोग का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर स्कूल है तो उसमें पढ़ाई का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर हॉस्पिटल है, भारत की जमीन पे, तो हॉस्पिटल में उसका अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर दफ्तर है तो काम का अधिकार मिलना चाहिए, काम मिलना चाहिए। भारत में अगर खेती है तो खेती का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर फैक्ट्री है तो फैक्ट्री का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर जानकारी है तो जानकारी का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर इज्जत है तो इज्जत का अधिकार मिलना चाहिए। भारत में अगर गरिमा है तो गरिमा का अधिकार मिलना चाहिए। ये सारे संविधान में यही लिखे हुए हैं। तो अधिकार चाहिए, तो अधिकार के लिए, तो अधिकार कैसे मिलेंगे? तो अधिकार का नियम बना है। और वो लोग कह देंगे आपसे कि आपके बाबा साहब ने नियम बनाया है, आप मना नहीं कर सकते क्योंकि आपके मसीहा ने, आपके विश्व रत्न ने नियम बनाया हुआ है। और वो आपको साथ साथ ये भी कह देंगे कि ये नियम आपको तब मिलेंगे जब आपकी संख्या भारी होगी, यानी कि आप वी द पीपल होगे और आपका बहुमत होगा। यहाँ फंस जाते हो आप, क्योंकि प्राकृतिक नियम तो सारे हैं, मगर मिलेंगे प्राकृतिक संविधान के अनुसार से, जिसकी जितनी संख्या भारी, ले जाओ अपनी संविधान से हिस्सेदारी। संविधान तो मना नहीं करता, वो तो प्राकृतिक है। ये काम नहीं हुआ आज तक। इकट्ठे होने का काम पूरे सत्तर साल में हुआ नहीं। लोगों ने इकट्ठे करने की बजाय कुछ और इकट्ठा कर लिया। अधिकतर लोगों ने तो पैसा इकट्ठा कर लिया, डराते हैं, धमकाते हैं, ये चला गया, वो चला गया, वो चला गया, और इतना पैसा देने के बाद फिर भी चला गया।
तो इसका मतलब वो झूठ डराते थे। दरअसल चला गया, उन पैसे देने के बाद भी तो पैसे ना देते चला जाता तो कम से कम पैसा बचता। तो वो डराते हैं तो उन्होंने पैसा इकट्ठा कर लिया। कुछ लोगों ने पोजीशन इकट्ठी कर ली, प्रधान बन गए, जनरल सेक्रेटरी बन गए, ऐसे बन गए, वैसे बन गए। तो उन्होंने अपनी पोजीशन प्रतिष्ठा बना ली, बाबूजी बन गए, साहब बन गए, सर बन गए, घूम रहे हैं वो। ऐसे लोगों को ही फोन किया था नागपुर के अंदर, वो नहीं आए, तो पोजीशन स्थापित कर ली। कुछ लोगों ने प्रसिद्धि प्रशंसा स्थापित कर ली। कुछ लोगों ने कहीं राजनीतिक टिकट विकेट इधर उधर चेहरा दिखा दिखा के हासिल कर लिए। तो ये जो पद, प्रतिष्ठा, पैसा, पोजीशन ये जो हासिल किए लोगों ने, ये सारे के सारे जितने भी हासिल किए हैं सारे सारे, उससे हमें कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि उससे नुकसान हो गया। नुकसान ये हुआ कि ये लोग संविधान में दिए हुए अधिकार पे बात भी नहीं कर पाए, उनको बचाने की तो बात बहुत बहुत दूर। ये सारा का सारा जितना हुआ वो नुकसान आपको सब दिखाई देता है। तो संविधान ये कहता है कि मेरे साथ में व्यक्ति जो भी आता है वो कैसा भी हो सकता है, लूला, लंगड़ा, टेढ़ा, मेढ़ा, काला, गोरा, पतला, मोटा, अमीर, गरीब, फलाना फलाना, जो भी। मुझे इससे मतलब नहीं है। मुझे इससे मतलब है कि संख्या कितनी है आपकी, जिसकी जितनी संख्या भारी ले जाओ संविधान से अपनी हिस्सेदारी। संविधान तो कहता है। वो जो बाबा साहब की कंडीशन लगाई हुई है, उस बाबा साहब की कंडीशन के लिए बाबा साहब ने कहा है, ऐसा नहीं है कि बाबा साहब ने संविधान बना दिया और आपको बताया नहीं। बाबा साहब ने जब ये कंडीशन लगाई थी कि जिसकी जितनी संख्या भारी है उसको उतना ज्यादा अधिकार मिलेगा, तो उससे पहले बाबा साहब ने आपको कहा था ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज हो जाइए, संगठित हो जाइए, इकट्ठे हो जाइए, संघ में आइए। हमारे लोगों ने बाबा साहब की बात बहुत मानी और उनतीस लाख लोगों ने मानी और उनतीस लाख संगठन बना दिए और संगठन बना के टुकड़े कर दिए हमारे उनतीस लाख। जो छह हजार सात सौ तैतालीस जातियों ने हमारे टुकड़े करके हमें परेशान कर रखा था, अब मुसीबत और ज्यादा बढ़ गई। और ये जितने भी संगठन हैं ये इस भ्रम में हैं, अभी तक भी इस भ्रम में हैं। अब Ambedkar आ गया है, Ambedkar माह आ गया है, अब चौदह अप्रैल आ गया है, अब चौदह अप्रैल पर लोग पागल होंगे भावनाओं में बह बह के, अब ये मेरे संगठन में आ जाएंगे सारे, अब मैं इनको दिखाऊंगा कि देखो ये ऐसा ये ऐसा, क्या वही पुरानी चीजें। बाबा साहब Ambedkar की कोटेशन है, उन पर भाषण सत्तर साल से यही चल रहा है। बाबा साहब की कोटेशन है, उन पर भाषण, और भाषण पे काम कोई नहीं कर रहा है। अरे भाषण की तो बात छोड़ो, खाली एक शब्द पे काम कर लेते कि इकट्ठा होना है उसी पे काम कर लेते तो ही बात बन जाती, ऑर्गेनाइज हो जाते उसी में बात बन जाती। एजुकेटेड एजुकेट तो बात की बात है, वैसे बहुत सारे एजुकेट हो गए हैं और होना चाहिए, बड़ा खूब पढ़ना चाहिए, पढ़ना अच्छा होता है, पर पढ़ के करोगे भी क्या? पढ़ के इतने सारे लड़के हैं जो पीएचडी करके बैठे हुए हैं, जो एमफिल करके बैठे हुए हैं और उनको नौकरी नहीं है कहीं। यूनिवर्सिटी में तो रिजर्वेशन खत्म हो चुका है, वहाँ तो जो रोस्टर बेस्ड वैकेंसी है वो तीन तीन वैकेंसी निकालते हैं और तीन वैकेंसी में आता नहीं, क्योंकि सातवें नंबर पे आता है जो रिजर्व बंदा है और सात वो लेते नहीं, वो तीन तीन करके निकालते तो बंदा आता नहीं। और अब तो ओपन हो गया है, वो कोई कोर्ट वोर्ट का आदेश आया जिसमें यह है कि स्टेट की मर्जी है वो रिजर्वेशन देना चाहिए ना देना चाहिए, ऐसा भी आ गया तो कोई वैकेंसी निकल नहीं रही है, तो खत्म हो गया मामला तो, और तो कुछ है नहीं, ना तो खेत है, ना खलियान है, ना दुकान है, ना बिजनेस है, ना इंडस्ट्री है, ना विदेश में नौ नौकरी है। ले दे के कि सरकारी नौकरी नौकरी थी वो डिपार्टमेंट बिक गए, वो सरकारी कर्मचारियों के नेताओं ने बचाए नहीं, कोई इकट्ठा होकर आया नहीं। तो संविधान की बात मानोगे तो इकट्ठा होना पड़ेगा, संविधान में यकीन करोगे तो इकट्ठा होना पड़ेगा। बहुत सारे लोग हैं जो संविधान को सर पे लेकर ढो रहे हैं, वो संविधान का वाचन कर रहे हैं, वो संविधान का प्रियम्बल पढ़ रहे हैं, वो रट्टा मार रहे हैं, वो लोगों को आर्टिकल सिखा रहे हैं, वो जो अपेंडिक्स हैं वो सिखा रहे हैं, जो अनेक्शर है वो सिखा रहे हैं। उससे कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इतने सारे वकील हैं, लाखों वकील हैं, वो सारे के सारे पढ़े लिखे हैं। अगर पढ़े लिख के कुछ होता, वाचने से कुछ होता, पठन से कुछ होता तो बहुत कुछ हो गया होता। किसी भी व्यक्ति ने हमारे महापुरुष ने कहा कि रट्टा मारने से कुछ होता है, उसमें जो लिखा है उसे मानो ना, पर उसे नहीं मानेंगे। उसे कैसे मानेंगे? क्योंकि वो काम बड़ा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? अगर इकट्ठा होंगे तो संघवाद आएगा, इकट्ठा होंगे तो संघ में आना पड़ेगा, तो जमीन पे बैठना पड़ेगा। ये समण संघी लोगों का नियम है कि ये कुर्सी पर नहीं बैठते। या नियम पास है कि फ्री की जगह लेंगे, जहाँ फ्री का कोई बुद्ध विहार, Ambedkar भवन, कोई कबीर भवन, गाडगे भवन, सतनामी भवन, दुर्बलनाथ भवन, राम भवन, कहीं कोई मिल जाए, और वो जमीन पर दरी बिछाते हैं और नीचे बैठते हैं और फ्री की जगह ढूंढते हैं। कहीं अगर मजबूरी में पैसे की जगह देनी पड़े तो कुर्सी ले, कुर्सी बैठते तो उसका पैसा देते हैं। तो कहते हैं अगर तू समाज का आदमी है, अगर तू संघ का आदमी है तो आजा हमारे साथ जमीन में बैठने के लिए। और जमीन में बैठने को तैयार नहीं, क्योंकि बाबा साहब ने जो कृपा उस पर बरसा दी है और बाबा साहब की वजह से जो उसके नीचे कार आ गई है बड़ी वाली और बड़े बड़े मकान आ गए हैं, अब तो वो साहब है। हालांकि ये साहब ही रहेगी नहीं ज्यादा, बस दस से लेकर बीस साल के अंदर सारे साहब खत्म होने वाले हैं। कोई माई का लाल यहाँ पूरे भारत के अंदर ये चैलेंज करता हो कि मैं साहब, मैं ऐसा आदमी और मैं बड़ा आदमी हूं, तो अपनी तीन पीढ़ी पीछे देख ले, उसका बाप खेत में मिलेगा। तीन पीढ़ी पीछे सबके बाप खेत में मजदूर थे, कहीं ना कहीं मजदूरी करते थे या बेगार करते थे। और तीन पीढ़ी बाद देख लो, क्योंकि जिंदे तो रहोगे नहीं देखने के लिए, पर अपने बच्चों को बोल जाना कि समण संघ वाले बोलते थे कि तीन पीढ़ी पीछे जो हाल था वही तीन पीढ़ी बाद होने वाला है, यानी कि आपका पर पोता वहीं आ जाएगा जहां से आपका परदादा था। बस जो मजे आपने लेने थे ले लिए, क्योंकि बाबा साहब दे गए, फ्री में मिल गया तो उसकी इज्जत नहीं हुई और मेहनत करनी आती नहीं। और मेहनत तो बात छोड़ो, इकट्ठा होना नहीं आता, वह तोड़ना सीखा है। एक के दो, दो के चार, चार के आठ के सोलह के बत्तीस के चौसठ, बस उनतीस लाख संगठन तोड़ते तोड़ते अपने आप को बना लिया और टुकड़े टुकड़ों में अपने आप को बांट लिया। इस बात को जब कहते हैं और जब आँख में आँख डाल के कहते हैं कि अरे संगठनों, तुमने हमें तोड़ा है या जोड़ा है, तो जो संगठन के भक्त हैं, जो बड़े आपको यूँ, बड़े आपको यूँ कहते हैं, नहीं बुराई नहीं करनी चाहिए किसी की, ये देखो आप अपना काम करो, बुराई मत करो, उन्हें भी अपना काम करने दो, बुराई मत करो। यह कल से पैदल लोग हैं भाई, जो ऐसा सोचते हैं कि उन्हें भी अपना काम करने दो, आप भी अपना काम करो, बुराई किसी की मत करो। हम बुराई नहीं कर रहे, बुराई तो वो होती है जब हम ये कहते हैं ये फलाना संगठन का आदमी चंदे के पैसे से शराब पीता है, इसके घर में शराब पी जाती है, ये चंदे के पैसे, ये बुराई है। ये तो हम कहते नहीं, हम तो सिर्फ ये कहते हैं कि पैसे से हमारा नुकसान हो गया। हम कब कहते हैं कि ये अनपढ़ लोग संगठन में नेता बन गए? हम तो कभी बुराई नहीं करते। हम तो कभी नहीं कहते कि ये नेता एक दूसरे को लड़ाते हैं, हमने कभी नहीं कहा। हम तो ये कहते हैं कि भाई संगठनों से नुकसान हो गया, तो क्या अपने नुकसान को भी कहना गलत है क्या? ये दिमाग, जो दिमाग से दिवालिया लोग हैं, ये कहते हैं बड़े मासूम भक्त बन जाते हैं, ये बुद्ध से भी ज्यादा करुणामय बन जाते हैं, जबकि बुद्ध तो बड़े कठोर थे, वो तो मूर्ख पुरुष और निकम्मा तक बोलते थे, ये उनसे भी ज्यादा आगे बढ़ जाते हैं। करुणा मैत्री भाईचारा में ऐसे बह जाते हैं कि इतनी बुराई मत करो। अरे भैया बुराई नहीं कर रहे, अपनी जान बचा रहे हैं, जान बचा रहे हैं। अगर कहेंगे नहीं तो ये मानेंगे नहीं, और ये मानेंगे नहीं तो हम मर जाएँगे, हमारे बच्चे मर जाएँगे। अगर तुमको होश नहीं है तो आ जाओ, नहीं तो बहस कर लो इस बात के ऊपर। इसलिए समण संघ की एक पॉलिसी है, समण संघ कहता है कि भाई अपने अपने बच्चों को बचाना है और अपने आप को बचाना है तो ये संगठनों को एक करना होगा। और एक करने की दो तरीके हैं, या तो ये सारे के सारे एक हो जाएँ, पर ये एक होते नहीं, क्योंकि ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि एक तो हम हो जाएँ पर नेता कौन रहेगा, और हर एक व्यक्ति ये कहता है नेता मैं रहूँगा, तो उनतीस लाख नेता हो जाओ, उनतीस लाख नेता, हमें तो कोई ऐतराज नहीं है, हम तो पब्लिक है, पर ये उनतीस लाख नेता बनने को तैयार नहीं है। ये कहते हैं एक ही रहेगा, उनतीस लाख लोग लोगों का एक नेता रहेगा। अब इनका फैसला कौन करे तो वो होने वाला है नहीं। तो दूसरा तरीका ये है कि इनको पालना बंद कर दो, इनको पैसा मत दो, इनको पैसा ना देना, इनको भी बचाना है, देश को भी बचाना है, अपने बच्चों को भी बचाना है, सबको बचाना है और अपना पैसा भी बचाना है। कैसे? उनतीस लाख संगठन सत्तर साल में कोई अधिकार नहीं बचा पाए, ये बात तय है। इसको आप किसी से भी कह सकते हो कि बताओ उनतीस लाख जो संगठन है जिसमें चार लाख एक्टिवेट है, उन्होंने कौन से अधिकार हमारे बचाए हैं, जो बाबा साहब कौन से बढ़ाए हैं। बचाने की बात छोड़ो, बढ़ाने की बात छोड़ो, कौन से रह गए उनसे पूछो, तो वो दे नहीं पाएँगे। तो इसका मतलब उनतीस लाख जो संगठन है, जो चार लाख एक्टिवेट संगठन है, वो फेल हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। ना तो उन्होंने धर्म बढ़ाया, ना उन्होंने सरकारी कर्मचारी बढ़ाए, ना उन्होंने सरकारी डिपार्टमेंट बढ़ाए, ना उन्होंने सरकारी नौकरी बढ़ाई।
ना वो राजनीति में कुछ कर पाए, ना ही लड़कों के दलबल कुछ कर पाए। जितने भी लड़कों ने दलबल पेंथर पार्टी सब बनाए, ये सब बेकार गए आज तक। लड़कों को पास एक्सप्रेस नहीं होता, बस हुआ हुआ होता है, फूफा फूफा होता है और एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल काम करते हैं वो। संविधान में हाथ में रख के भी वो संविधान के अगेंस्ट बात करते हैं, जो नियम के विरुद्ध आती है, जो उकसाने वाली होती है, उसके परिणाम आते हैं, वो जेल में चले जाते हैं, तो उससे कोई रिज़ल्ट नहीं आने वाले। तो जो ये सामाजिक संगठन है, इनके इतने टुकड़े हैं, इनसे कोई समाज में बदलाव नहीं हुआ, समाज के अंदर कोई चीज नहीं है, बल्कि जातिवाद और उल्टा फैल गया। अब तो लोग जाति पर घमंड करने लगे। जिस जाति को बाबा साहब खत्म करके गए थे और हमको S C S T OBC बना गए थे, ये S T S C OBC कहने में शर्माते हैं। ये अपने आप को जाति के पुराने नामों से गर्व से महसूस करते हैं कि हम फलानी जाति के गर्व से कहो, और लड़ते हैं और मरते हैं, ऐसी बुद्धि इनकी भ्रष्ट हो गई है। तो उनतीस लाख जो संगठन है, जो चार लाख एक्टिवेट संगठन है, उनके सत्तर साल के वजूद ये बताते हैं, उनकी हिस्ट्री ये बताती है कि उससे नुकसान हुआ है। तो हम नुकसान का काम क्यों करेंगे भाई? हम क्या पागल हैं? कोई आदमी इमोशनल है और वो कहे जी नहीं इन्हें भी करने दो उन्हें भी करने दो, तुम करते ना। हम पागल नहीं है, हम तो बाबा साहब की संतान है, हम तो बुद्ध की संतान है, अकल है हमारे अंदर, तर्क शक्ति है हमारे अंदर, आओ हमारे अंदर आओ, आके बात करो। तो साफ साफ कहते हैं कि इनको बंद करो। तो बंद करने का जो तरीका है वो ये है कि आपको लड़ना नहीं है, आपको सिर्फ उनकी रसद बंद करनी है, उनका पैसा बंद करना है, उनका चंदा बंद करना है। आप ध्यान दोगे कि जितने भी ये संगठन चलते हैं वो सारे के सारे संगठन के अधिकतर लोग बेरोजगार हैं और चंदा ही उनका रोजगार है, इसलिए वो मर जाएँगे पर अपना रोजगार नहीं खोएँगे। तो दोनों में से तो एक मरेगा भाई, या तो चंदा देने वाला मरेगा या चंदा लेने वाला मरेगा। तो चंदा लेने वाला तो मरने को तैयार है नहीं, वो तो अपने संगठन को ना खत्म करे किसकी, वो उसकी रोजी रोटी है। ये ठीक ऐसे है जैसे castsystem से जो ऊपर के cast के लोग हैं उनकी रो-, रोजी रोटी है, उनको पैसा मिलता है, उनको खाना मिलता है, उनको इज्जत मिलती है। ठीक वैसा ही है जो संगठन है, संगठन में जो पदाधिकारी हैं, जो लोग हैं, उनको पैसा मिलता है, उनको इज्जत मिलती है, उनको मान सम्मान मिलता है, उनको वाहवाही मिलती है, वो क्यों छोड़ेंगे? तो आपको अगर बचना है तो छोड़ो, और आपको अगर नहीं बचना है तो जैसे cast को लाद के घूमते रहते हो वैसे इन संगठनों को लाद के घूमते रहो। और सत्तर साल में वेट करते हो, वैसे ज्यादा वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगले बीस साल में वहीं पहुँच जाओगे जहाँ से बाबा साहब ने उठाया था। कुछ जिंदे रहेंगे, कुछ नहीं रहेंगे, मगर लक्षण आ गए हैं, क्योंकि महँगाई बहुत तेजी से बढ़ाई जा रही है और आमदनी बहुत तेजी से घटाई जा रही है, बल्कि बंद की जा रही है। तो रोटी कहाँ से खाओगे? कौन सी इंडस्ट्री लगा रखी है, कौन सी दुकानें लगा रखी हैं, कौन सी जमीन जायदाद है, और किसी की होगी तो कितने दिन बिक बिका जाएगी सारी सारी। आपने शौक इतने बढ़िया पाल ली है। इसलिए समण संघ सबको इनवाइट करता है, और समण संघ लायक को लायक कहता है और नालायक को लायक नालायक कहता है। हम नालायक को लायक नहीं बोलते, झूठ नहीं बोलते। जो नालायक है उसको लायक क्यों बोलेंगे, और जो लायक है उसको नालायक क्यों बोलेंगे? जो अच्छा है अच्छा बोलेंगे, जो खराब है खराब बोलेंगे। हम तो समण संघ में चलते हैं, समण संघ वाले, क्योंकि समण संघ जिंदगी में भी पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा।
संघ कभी पॉलिटिक्स में नहीं गया। संघ के किसी व्यक्ति को जाना हो तो छोड़े संघ को, जाए जहाँ जाके उसे जाना जाए, भतरे राजनीतिक संगठन है, कुछ भी करे जाके, मगर संघ अपनी पॉलिटिकल पार्टी भी नहीं बनाएगा और संघ किसी की पॉलिटिकल पार्टी को समर्थन भी नहीं देगा। संघ की एक अपनी विचारधारा होती है, इसके लोग इतने परिपक्व होते हैं कि इसको क्या करना है वो सब जानते हैं। तो पॉलिटिकल लोगों से हम दो बात कहते हैं, भैया रे जितने समण हैं पॉलिटिकल पार्टी इनकी एक करो और इकट्ठे होके आओ। और ये जो मशीन मशीन चिल्लाते रहते हो कि वोट मशीन लेके इसको हटवाओ, ये जिम्मेदारी आपकी है, इसको हटवाओ और कागज लेके आओ, यानी बैलेट पेपर लेके आओ। और फिर समण संघ के आगे आगे याचना करो, रिक्वेस्ट करो और बताओ कि भाई समण संघ के आगे रिक्वेस्ट कर क्या करोगे। फिर समण संघ जो फैसला लेगा वो समण संघ का अधिकार है और आप याचना नहीं करोगे और समण संघ आपके पीछे पीछे में, समण संघ इतना कमजोर नहीं है, बहुत पुराना है, बुद्ध से भी पहले का है, बड़ा जबरदस्त है, बड़ा ताकत है और इसमें इतनी ताकत है कि ये बिना राजनीति के भी अपना रास्ता निकाल लेगा। तो लोग कहते हैं कैसे निकाल लेगा? अरे भैया दो अप्रैल का उदाहरण बार बार बताते हैं, वहां कौन सी राजनीति हुई थी, वहां सब सड़क पे आए थे, संघ बन गया तो वो अधिकार बच गया। तो जो ये सरदार हैं, जो किसान थे, इन्होंने कौन सी राजनीति की, ये सारे इकट्ठे हुए, बत्तीस संगठन थे, संघ में बदले, एक साल बैठे अधिकार मिल गया। दुनिया की ये हिस्ट्री है कि जो लोग संवैधानिक तरीके से संघ में इकट्ठे होकर सड़कों पर आए हैं उन सबके अधिकार बचे हैं। ऐसे ऐसे देश के उदाहरण है कि कहीं पेट्रोल का पैसा बढ़ाया तो सब लोगों ने इकट्ठे होकर अपनी कार सड़क पर छोड़ दी, सरकार ने तुरंत पैसे वापस कर दिए कि नहीं पेट्रोल का पैसा नहीं बढ़ाना। उस पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं, जानकार हैं, संघ में हैं। हम जिस दिन संघ में आ जाएंगे हमारे प्रताड़नाएं बंद हो जाएंगी, हमारे ऊपर जो एट्रोसिटीज होती है वो बंद हो जाएंगी। बल्कि जो लोग संघ में रहते हैं लोग उनसे प्रताड़ित रहते हैं, वो प्रताड़ना देते हैं दूसरे को। संघ में जो लोग रहते हैं वो शिकारी बन जाते हैं और जो अकेला घूमता है वो शिकार बन जाते हैं। इसका एक उदाहरण है कि अकेला शेर जब घूमता है तो कुत्तों का जो संघ है, कुत्तों का जो झुंड होता है जिसको कुत्तों का संघ बोलते हैं, वो शेर का शिकार कर लेता है। और जब शेर झुंड में घूमते हैं तो उन्हें कुत्ता मिले या कुछ भी मिले अकेला घूमता हुआ तो वो उसका शिकार कर लेते हैं। तो यानी संघ जो होता है वो हमेशा शिकार करता है और जो शिकारी होता है वो हमेशा अलग-अलग टुकड़ों में घूमता है। तो तय आपको करना है कि आपको शिकारी बनना है या शिकार बनना है, क्योंकि जिद है जुड़ने की। जुड़ोगे तो शिकारी बनोगे, जुड़ोगे तो जीतोगे, अकेले रहोगे तो शिकार बनोगे, अकेले रहोगे तो पिटोगे। जीते वही हैं जिनका संग है, और जिनका संग होता है वो किसी चीज से नहीं घबराते, वो रोज जीतते हैं, सुबह शाम जीतते हैं, हर समय जीतते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन जीतते हैं। हाँ, अगर दो संघ बन जाए, एक संघ और फिर उसके अगेंस्ट में संघ हो जाए, तो फिर कंपटीशन होगा कि जिसके संघ में जितने ज्यादा संगी हैं वो जीतेगा। तो अभी तो संघ से संघ लड़ाने के लिए आपको संघ बनाना पड़ेगा, तो संघ बनाओ, फिर उसमें अपने संगी बढ़ाओ।
फिर मैदान में आओ, फिर आपकी बात ऐसा हो सकती है कि आपके बच्चे बच जाएं, वरना तो समय भारी है। बार बार कहा जाता है, फिर बता रहे हैं, समय भारी है और समय कम भी है। जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी जुड़ जाना चाहिए। जिद्द है जुड़ने की, जो जुड़े हैं वही जीत जीते हैं। जुड़ेंगे, जीतेंगे, ये बात बिल्कुल पक्की है, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, हर हालत में जीतेंगे। धन्यवाद।
जीतेंगे,
बहुत बहुत जीतेंगे, जीतेंगे,
जीतेंगे, जीतेंगे, जीतेंगे,
जीतेंगे,
बहुत बहुत साधुवाद।
जीतेंगे,
साधु साधु
जुड़ेंगे, पूरी जीत हासिल करेंगे।
साधुवाद, बहुत
बहुत बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद। जरूर जीतेंगे, हंड्रेड परसेंट।
बहुत बहुत साधुवाद।
Sudhir Raj Singh ji जरूर जीतेंगे हम।
अवश्य जीतेंगे, अवश्य जीतेंगे,
बिल्कुल जीतेंगे।
पूरा पूरा जुड़ेंगे, पूरा पूरा जीतेंगे।
साधुवाद आपका जी।
जुड़ेंगे तो जीतेंगे, हंड्रेड परसेंट जीतेंगे।
लोगों ने जो भी कुछ लोगों ने बता वो बता तो ये
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam गच्छामि।
Sangham शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।